नमस्कार दोस्तों, श्यामा हेल्पिंग सेंटर पर आपका स्वागत है। आशा करता हूं कि आप लोग अच्छे होंगे। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि कैसे हम लोग अपना खुद का खुद से घर बैठे jati niwas aay बना सकते हैं। तो दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप हर प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आप लोग अपना घर बैठे खुद से jati niwas aay बना सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों को शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि जो भी आने वाले इस चैनल पर अपडेट है आपको मिलती रहे। दोस्तों, मैं यहाँ पर निवास पहले से बना चुका हूँ, तो उसका वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप वहाँ से देख करके अपना बना लेंगे। और दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको जाति बनाकर दिखाऊंगा कि कैसे बनाया जाता है। दोस्तों, इसको अप्लाई करने के लिए क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फ़ोन या लैपटॉप में गूगल ओपन कर लेना और उसमें सर्च करना है RTPS bihar, ठीक। उसके बाद सर्च करेंगे तो आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पे देखिए लिखा है RTPS 1, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे दोस्तों, आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए बाएं साइड में लोक सेवाओं का अधिकार की सेवाएं, अब इसमें ऊपर है सामान्य प्रशासन विभाग, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों, अब यहाँ पर तीन ऑप्शन आ गया, आवासीय प्रमाण पत्र का निर्गमन, जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र। तो दोस्तों, अभी हमको कौन सा बनाना है, जाति प्रमाण पत्र। तो जाति प्रमाण पत्र पर क्लिक करेंगे, जो आपको बनाना है आप उस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो दोस्तों अब यहाँ पर पूछेगा अंचल स्तर पर, अनुमंडल स्तर पर, जिला स्तर पर। तो सबसे पहले आपको अपना अंचल स्तर पर बनाना है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करेंगे तो दोस्तों अब आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए लिखा है अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, गैर आरक्षित वर्ग का जाति प्रमाण पत्र हेतु आवेदन पत्र राजस्व अधिकारी स्तर से यानी ब्लॉक लेवल से। तो दोस्तों अब यहाँ पर आपको अपना डिटेल्स फिल करना है। तो देखिए यहाँ पर लिखा है लिंग, जेंडर, पुरुष है तो पुरुष कर लेंगे, स्त्री है तो स्त्री कर लेंगे, इसको छोड़ देंगे ऐसा ही, कोई अभिवादन नहीं। और दोस्तों यहाँ पर नेम ऑफ एप्लीकेंट, आपको अपना नाम लिखना है, जिसका यहाँ पर बनाना है सर्टिफिकेट उसका नाम लिखना है। दोस्तों यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे नेम ऑफ एप्लीकेंट इंग्लिश में है और यहाँ पर आवेदक या आवेदिका का नाम हिंदी में है। तो दोस्तों आपको हिंदी में कैसे लिखना है, देखिए यहाँ पर जब अपना नाम लिखेंगे इंग्लिश में, यहाँ पर नाम लिखने के बाद स्पेस देंगे तो यहाँ पर ऑटोमेटिक आपका हिंदी आ जाएगा। देखिए मैंने नेम लिख के इंग्लिश में स्पेस दिया तो यहाँ पर मेरा हिंदी आ गया, ठीक। उसके बाद यहाँ पर मान लीजिए मैं कुमार लिखा, ठीक, उसके बाद स्पेस देंगे तो कुमार भी यहाँ पर आ जाएगा हिंदी में, ठीक। तो वैसा ही आप name of father, name of mother करेंगे तो यहाँ पर हिंदी में ऑटोमेटिक हो जाएगा। यहाँ पर आपको अपने पिताजी का नाम लिखना है, नेम ऑफ फादर हिंदी में, यहाँ पर नेम ऑफ मदर, यहाँ पर माता का नाम हिंदी में। उसके बाद अगर हस्बैंड है तो हस्बैंड का नाम लिखेंगे, नहीं तो छोड़ देंगे।
अब उसके बाद यहाँ पर देखिए आवेदक का मोबाइल संख्या, यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर लिखना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना ईमेल आईडी लिखना है। अगर आप चाहें तो अपना ईमेल आईडी मोबाइल नंबर दे सकते हैं, नहीं भी दे सकते हैं। उस उसके बाद यहाँ पर अस्थायी पता, परमानेंट एड्रेस, यहाँ पर राज्य सिलेक्ट कर लेंगे बिहार। उसके बाद यहाँ पर जिला सिलेक्ट कर लेंगे जिस जिले से आप आते हैं। उसके बाद यहाँ पर अनुमंडल सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर प्रखंड अपना सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए स्थानीय निकाय का प्रकार, टाइप ऑफ लोकल बॉडी, आप किस में से आते हैं, ग्राम पंचायत, नगर निगम, नगर परिषद या फिर नगर पंचायत, जो भी है आप उसको चूज कर लेंगे। अब उसके बाद यहाँ पर अपना वार्ड संख्या लिख देंगे। लिखने के बाद यहाँ पर ग्राम पंचायत लिख देंगे अपना, जो भी आपका ग्राम पंचायत है उसको चूज कर लेंगे। उसके बाद अपने गांव का नाम लिख देंगे यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पर पोस्ट ऑफिस लिख देंगे। उसके बाद यहाँ पर अपना पुलिस थाना जो भी आपका है आप उसको चूज कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर पिन कोड लिखना है। उसके बाद देखिए दोस्तों अब यहाँ पे वर्तमान पता, प्रेजेंट एड्रेस, और दोस्तों यहाँ पर आपका प्रेजेंट एड्रेस और परमानेंट एड्रेस सेम है तो आप ऊपर के जैसा यहाँ पर जो बॉक्स है इसको टिक कर देंगे। टिक करेंगे तो आपका सब जो ऊपर में डाले थे प्रेजेंट सेम वही आ जाएगा। अब उसके बाद देखिए यहाँ पर आधार संख्या, आधार नंबर। दोस्तों अगर आप यहाँ पर आधार नंबर देंगे अपना तो यहाँ पर आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। कौन सा मोबाइल नंबर पर, जो आपका आधार में दिया हुआ है। और दोस्तों अगर आप यहाँ पर आधार नंबर देंगे, ओटीपी से वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड अपलोड करने का जरूरत नहीं है, कोई भी डॉक्यूमेंट अपलोड करने का जरूरत नहीं है, बस ओटीपी से आपका ये अप्लाई हो जाएगा। और अगर आप आधार नहीं देंगे तो आपको अपना डॉक्यूमेंट, कोई पहचान पत्र जैसे DL, Aadhaar card, PAN card देना होगा। दोस्तों अब यहाँ पर देखिए आवेदक का फोटो, यहाँ पर आपको अपना फोटो अपलोड करना है। तो फोटो अपलोड करने के लिए क्या करना है, चूज फाइल पर क्लिक करेंगे। क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको आ जाएगा अपना जो फोटो है, जहाँ पर भी आप रखे होंगे अपने लैपटॉप या फ़ोन में, आप उसको खोल लेंगे, खोल करके सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद ओपन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका फ़ोटो शो हो जाएगा। ठीक, अब उसके बाद देखिए यहाँ पर पेशा, प्रोफेशन आपका क्या है, स्टूडेंट है तो आप स्टूडेंट पर क्लिक कर देंगे, जो भी आप इसमें से हैं आप उसको चूज कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर वर्ग कैटेगरी, आप किस कैटेगरी से आते हैं, अत्यंत पिछड़ा वर्ग अनुसूची वन, पिछड़ा वर्ग अनुसूची टू, अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, गैर आरक्षित, जिसे भी आप आते हैं आप उसको चूज कर लेंगे। चूज करने के बाद यहाँ पर आपको अपना अब जाति चूज करना है, जाति कास्ट चुनना है, तो आपका जो भी यहाँ पर जाति होगा आप उसको चूज कर लेंगे। अगर मान लीजिए इसमें आपका कोई जाति नहीं है, कोई नाम नहीं है, तो आप यहाँ पर अनुसूचित वन में देख लेंगे और उसमें से आपका जो भी होगा आप उसको चूज कर लेंगे इसमें से। ठीक, और उसके बाद यहाँ पर देखिए जाति अनुक्रमांक ये खुद से ले लेगा। उसके बाद ये सब छोड़ देना है, उपजाति, सब कास्ट और सब कास्ट सीरियल नंबर। अब उसके बाद यहाँ पर देखिए नीचे आएंगे, नीचे आकर के ये जो कैप्चा कोड है नंबर, इस नंबर को इस बॉक्स में लिखेंगे और प्रोसीड पर क्लिक कर देंगे। प्रोसीड पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर आ जाएगा ऐसा इंटरफेस। नाम की शुद्धता जांच कर लें, मोबाइल नंबर एवं ईमेल आईडी की शुद्धता जांच कर लें, तो आप ओके पर क्लिक कर देंगे।
क्लिक करते ही आपके सामने ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे सभी डिटेल्स यहाँ पर आपका शो हो रहा होगा। और दोस्तों अगर आप यहाँ पर सब मिला लेंगे, सब डिटेल्स अगर आपका सही है तो यहाँ पर नीचे आएंगे तो अटैच एनेक्सर पर आपको क्लिक करना होगा अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए। जैसे ही क्लिक किए यहाँ पर अब आ गया डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए दस्तावेज डॉक्यूमेंट। अब यहाँ पर सिलेक्ट वाले पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर पूछेगा आपको कौन सा डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। यहाँ पर मतदाता पहचान पत्र है, आधार कार्ड है, मनरेगा जॉब कार्ड है, डीएल है, पैन कार्ड है, पासपोर्ट है। जो भी आप देना चाहते हैं आप उसको चूज कर लेंगे। मान लीजिए आप आधार कार्ड देना चाहते हैं तो आधार कार्ड पर चूज कर देंगे, यहाँ पर शो हो गया। अब उसके बाद आपको अपलोड करना है तो अपलोड करने के लिए चूज फाइल पर क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपको अपलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा। तो जहाँ पर भी जिस फाइल में आप रखें आप उसको खोल लेंगे। खोलने के बाद उसको सिलेक्ट करेंगे और ओपन पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर आपका जो डॉक्यूमेंट है उसका नेम शो हो जाएगा। अब उसके बाद देखिए सेव अनेक्सर पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर हमारा आधार कार्ड अपलोड हो चुका है। देखिए दस्तावेज में आधार कार्ड शो हो रहा है। अब उसके बाद ये फाइनल सबमिट पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करते ही अब आपके सामने ऐसा पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर देखिए लिखा है एक्नॉलेजमेंट, लोक सेवा का अधिकार, बिहार सरकार, आवेदन का विवरण। तो दोस्तों यहाँ पर आपने अपना जो एप्लीकेशन है फाइनली सबमिट कर चुका है सक्सेसफुली। अब यहाँ पर देखिए लिखा आवेदन की तिथि, कब आपने अप्लाई किया है, और यहाँ पर देखिए सेवा का नाम कौन सा है, जाति प्रमाण पत्र, और यहाँ पर आपका एप्लीकेशन नंबर होगा। उसके बाद यहाँ पर सब डिटेल्स होगा। दोस्तों अब बात करें कि यहाँ पर जो आपने अप्लाई किया है ये आपको कब मिलेगा। तो देखिए यहाँ पर लिखा है सेवा प्रदान करने का प्रस्तावित तिथि छः दस दो हज़ार तेईस। तो आपको छः तारीख को ये डॉक्यूमेंट बन के रेडी हो जाएगा, तो आप इसको डाउनलोड कर लेंगे। दोस्तों डाउनलोड कैसे करना है मैं उसका वीडियो बना चुका हूँ, आप सर्च करेंगे तो आ जाएगा, नहीं तो मैं उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, तो आप वहां से क्लिक करके उस पेज पर जाकर डाउनलोड कर लेंगे। और दोस्तों ये आपका हो गया रिसीविंग। अब इसको डाउनलोड करने के लिए क्या करना है, यहाँ पर नीचे आएंगे, एक्सपोर्ट टू पीडीएफ पर क्लिक कर देंगे, तो ये जो है आपका रिसीविंग डाउनलोड हो जाएगा। तो दोस्तों ये रहा वीडियो कि कैसे आप खुद से घर बैठे अपना जाति निवास आय प्रमाण पत्र बना सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। Thank you.